तो उसमें मैंने ऐसा हैंडवर्क किया हुआ है, जो इस तरह से मैंने हैंडवर्क किया है वाइट फैब्रिक में। तो इस तरह से मैंने पूरा हैंडवर्क और ये मिरर लगाया हुआ है। और आपके पास ऐसा हैंडवर्क वाला फैब्रिक नहीं है तो अब आपके पास जो फैब्रिक हो वो आप यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने हैंडवर्क किया हुआ है। और यह नीचे पूरे राउंड में जो मोती वाला लेस लगाऊँगा तो इस तरह की मोती वाली लेस है पाइपिंग की तरह।
कम आप मैंने यहाँ साढ़े दस इंच का लिया है, साढ़े दस इंच में मैंने वर्क किया हुआ है, यहाँ सिलाई का छोड़ दिया है, वर्क मैंने नौ इंच में किया हुआ है। तो दोनों साइड मैंने आधा आधा इंच रखकर मैंने यहाँ साढ़े दस इंच रहेगा हमारा। और ये लंबाई आएगी हमारी आठ इंच की। तो साढ़े दस बाई आठ इंच का हमें दो कटिंग लेना है। लेना है उसके अंदर जो रबर शीट लगाऊँगा तो इस तरह की रबर शीट है वो मैं डबल डबल लगाऊँगा, एक एक साइड में दो लगाऊँगा। तो इसी चार रबर शीट ले इसी माप का, और इसी माप का हमें दो अस्तर लेना है। और यहाँ ऊपर मैं ऐसा प्लास्टिक लेमिनेशन लगाऊँगा, जो इस तरह का प्लास्टिक लेमिनेशन है उसका भी दो कटिंग लेना है हमें। और आपके पास ऐसा प्लास्टिक लेमिनेशन नहीं है तो आप बिना प्लास्टिक से भी आप ये बैग बना सकते हो। और आपके पास रबर शीट नहीं है तो फॉर्म शीट भी यूज़ कर सकते हो। और उसमें जो पॉकेट लगाऊँगा वो पॉकेट का माप अंदर जो पॉकेट आएगा, यहाँ मैंने साढ़े दस इंच का लिया है और यहाँ साढ़े पाँच इंच का लिया है। तो ऐसा एक लेना है हमें, अंदर एक पॉकेट लगाना है। और ऊपर जो जिप लगाऊँगा उसका भी माप यहाँ मैंने साढ़े दस इंच का लिया है। तो साढ़े दस इंच के में दो जिप लेनी है, एक जिप हमारी ऊपर आएगी और एक अंदर पॉकेट आएगा। तो उसमें पहले नीचे में अस्तर रखना है, उसके ऊपर ये रबर शीट, उसके ऊपर हमें फैब्रिक रखना है जो हमने वर्क किया हुआ है। और आपके पास ऐसा हैंड वर्क वाला नहीं है, आपके पास जो भी फैब्रिक है वो यूज़ कर सकते हो आप। तो इस तरह से नीचे हमें अस्तर रखना है, उसके ऊपर रबर शीट और उसके ऊपर ये फैब्रिक, और यहाँ हमें सिलाई कर देनी है। तो यहाँ मैं सिलाई कर देता हूँ।
तो इस तरह से हमें यहाँ चारों तरफ सिलाई कर देनी है और यहाँ साइड में जो ज़्यादा रबर शीट है उसको हमें कटिंग कर लेना है। तो यहाँ चारों तरफ से जो ज़्यादा रबर शीट है उसको मैं कटिंग कर लेता हूँ।
और अब सेम इसी तरीके से मैं दूसरा पार्ट बना लेना तो इस तरह से मैं दूसरा पार्ट बना लेता हूँ। उसमें भी पहले नीचे हमें अस्तर रखना है, उसके ऊपर रबर सीट रखनी है और उसके ऊपर हमें फैब्रिक का पार्ट रख देना है। इस तरह से हमें ऊपर यह फैब्रिक रख देना है और यहाँ भी हमें ऊपर चारों तरफ सिलाई कर देनी है। तो यहाँ भी मैं ऊपर में चारों तरफ सिलाई कर देता हूँ, उसके ऊपर मैं प्लास्टिक लेमिनेशन लगा देता हूँ। तो इस तरह से यहाँ ऊपर मैं प्लास्टिक लेमिनेशन रखकर यहाँ प्लास्टिक लेमिनेशन भी हमें लगा देना है। तो ये प्लास्टिक लेमिनेशन है, इसलिए यहाँ प्लास्टिक के ऊपर मैं हल्का सा ऑयल लगा रहा हूँ, क्योंकि ऑयल लगाने से हमारा मशीन फ्री चलता है, इसलिए प्लास्टिक के ऊपर ऑयल लगाना ज़रूरी पड़ता है। तो ये मैं प्लास्टिक लेमिनेशन भी लगा देता हूँ। तो इस तरह से हमें यह प्लास्टिक लेमिनेशन लगा देना और ज़्यादा प्लास्टिक लेमिनेशन उसको मैं कटिंग कर लेना है। तो यह चारों तरफ से जो ज़्यादा प्लास्टिक लेमिनेशन है उसको मैं कटिंग कर लेता हूँ। और अब हमें पॉकेट बना लेना है। तो पहले हमें जीप रखनी है, तो इस तरह से यहाँ नीचे जीप रखनी है, ऊपर हमें पॉकेट रख देना है इस तरह से। और यहाँ जिप के ऊपर इस तरह से पॉकेट रखकर हमें सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से हमें जिप लगा देनी है, इस तरह से जिप जोड़ देनी है हमें। और यहाँ ऊपर की साइड हमें दूसरी पट्टी जोड़ देनी है। तो इस तरह से यहाँ फैब्रिक की पट्टी जिप के ऊपर रखकर हमें सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से हमें पॉकेट तैयार कर लेना है। तो इस तरह से मैंने पॉकेट तैयार कर लिया है और अब हमें ये पार्ट रखना है, उसके ऊपर हमें पॉकेट रख देना है। तो नीचे से हमें पूरा माप रखना है और ज़्यादा है और जो पॉकेट ज़्यादा है बड़ा है वो हमें ऊपर रखकर हमें ज़्यादा निकाल देना है। तो इस तरह से हमें नीचे पॉकेट रखकर यहाँ ऊपर ये पार्ट रखकर सिलाई कर देनी है। तो नीचे हमें पॉकेट रखना है, उसके ऊपर ये पार्ट और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। तो यहाँ मैं सिलाई कर देता हूँ। तो इस तरह से हमें यहाँ ऊपर चारों तरफ सिलाई कर देनी है ताकि जो नीचे का जो पॉकेट है वो साथ में सिलाई में आ जाए इसलिए।
और अब यहाँ ऊपर जो ज़्यादा पॉकेट है उसको हमें कटिंग कर लेना है और साइड में जो राउंड में ज़्यादा अस्तर है उसको भी हमें कटिंग कर लेना है। तो यहाँ चारों तरफ से जो ज़्यादा है जो पॉकेट का अस्तर है उसको मैं कटिंग कर लेता हूँ। तो इस तरह से मैं दोनों पार्ट तैयार कर लेना, जो इस तरह से मैंने दोनों पार्ट तैयार कर लिया है। और अब यहाँ हमें जीप पट्टी लगा देनी है, जो इस तरह से मैंने जीप पट्टी बनाई हुई है। तो ये जो हमारा पार्ट है उसके ऊपर हमें इस तरह से जीप पट्टी रख देनी है और अब यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। तो यहाँ ये पार्ट के साथ हमें जीप जोड़ देनी है, जीप पट्टी जोड़ देनी है, जीप पट्टी और ये पार्ट दोनों जोड़ देना है ऊपर से। और अभी जीप पट्टी के साथ हमें दूसरा पार्ट जोड़ देना है। तो इस तरह से हमें पार्ट रखना है, उसके ऊपर हमें जीप पट्टी रखनी है। इस तरह से जीप पट्टी और पार्ट दोनों जोड़ देना है। तो यहाँ भी मैं दूसरा पार्ट भी जोड़ देता हूँ जीप पट्टी के साथ। और अब यहाँ ऊपर हमें एक सिलाई कर देनी है। तो यहाँ ऊपर मैं सिलाई कर देता हूँ। ये जो हमने जीप पट्टी जोड़ी है वहाँ से हमें ऊपर पार्ट के ऊपर हमें सिलाई करनी है। तो इस तरह से मैं ऊपर एक सिलाई कर देता हूँ। तो इस तरह से मैं दोनों साइड ये पार्ट के ऊपर सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से मैंने दोनों पार्ट के ऊपर सिलाई कर दी है। और अब यह जो मोती वाली पाइपिंग है वो हमें यहाँ लगा देनी है। जो लेस है वो जो लेस पट्टी है वो हमें मोती वाली यहाँ इस तरह से पूरे राउंड में लगा देनी है। तो इस तरह से पूरे राउंड में मोती वाला लेस लगा देता हूँ, जो हमारी पाइपिंग में आ जाएगी इसलिए। तो इस तरह से पूरे राउंड में हमें लेस लगा देनी है। तो इस तरह से मैंने पूरे लेस लगा दी है। और अब यहाँ से हमें दोनों पार्ट मिला लेना है। तो इस तरह से सामने सामने कर देना है और ये यहाँ से हमें जोड़ देनी है। तो यहाँ से मैं सिलाई करके दोनों पार्ट जोड़ देता हूँ। और हमने जो लेस लगाया है वो इस लेस की जो सिलाई आई है वो सिलाई के ऊपर ही हमें सिलाई करनी है। तो इस तरह से पूरे राउंड में हमें सिलाई करके पैक कर देना है। तो यहाँ मैं इस तरह से पूरे राउंड में सिलाई करके पैक कर देता हूँ।
तो इस तरह से हमें पूरे राउंड में सिलाई करके दोनों पार्ट जोड़ देना है, इस तरह से पैक कर देना है। और यहाँ साइड में जो जीप पट्टी के साथ ज़्यादा है उसको हमें कटिंग कर लेना है। दोनों साइड से मैं कटिंग कर लेता हूँ। और अब यहाँ से मैं जिप को खोल लेना है। तो यहाँ से मैं जिप को खोल कर हमें पलटा लेना है। तो यहाँ से मैं जिप को खोल कर ये पलटा लेता हूँ। तो इस तरह से हमें अच्छी तरीके से हमें पलटा लेना है। तो दोस्तों इस तरह से मेरा हैंडबैग बनकर तैयार हो गया है, जो इस तरह से मैंने बना लिया और बनने के बाद इस तरह से दिखता है। और दोस्तों आप भी घर पर ये हैंडबैग ज़रूर बनाएं और आपसे कैसा बनता है मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और दोस्तों आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और आगे शेयर भी करें। और दोस्तों अभी तक आपने मेरी चैनल subscribe नहीं की है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें। और जिन लोगों ने मेरी चैनल पहले से subscribe कर रखी है उसका बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। Thank you.